गुड मॉर्निंग इलेवेंथ क्लास इस वीडियो में हम विदलन के बारे में बात कर रहे हैं। तो देखो, विदलन से आप क्या समझते हो? तो युग्मनज में जब समसूत्री विभाजन होता है तो कोशिकाओं की संख्या बढ़ जाती है, लेकिन आकार में कोई परिवर्तन नहीं होता है। इस क्रिया को हम क्या कहते हैं? विदलन कहते हैं। यह मुख्य रूप से दो प्रकार का होता है, पहला है अरीय, दूसरा है सर्पिल। तो बात करते हैं पहले अरीय विदलन, इसे हम कहते हैं रेडियल Cleavage. जब विदलन जब विदलन खांच में या विदलन खांच एक दूसरे को समकोण पर काटती है, एक दूसरे पर कहाँ पर काटती है? समकोण पर काटती है, तो आठ कोरक खंड दो पंक्तियों में व्यवस्थित हो जाते हैं, एक ऊपर वाली दूसरी नीचे वाली। ऊपर वाली सेल्स नीचे वाली सेल्स के ठीक ऊपर होती है, ठीक है, यानी नीचे वाली जो सेल्स होती है उसके ऊपर ही कौन सी होती है? ऊपर वाली सेल्स होती है। चार सेल ऊपर की ओर होती है और चार सेल नीचे की ओर होती है, ठीक है। अब इसका इंपॉर्टेंस पॉइंट्स क्या रहता है कि जब एक या दो कोशिकाएँ हटा भी दी हटा दी जाए तब भी संपूर्ण अंग वाला प्राणी विकसित हो जाता है, इसलिए इसे हम क्या कहते हैं? अनिर्धारी विदलन कहते हैं। यानी जब कोशिका हट भी जाए तो भी संपूर्ण अंग का संपूर्ण अंग वाला प्राणी विकसित हो जाता है, तो इसे हम क्या कहते हैं? अनिर्धारी विदलन कहते हैं। बात करते हैं सर्पिल की, तो इसके अंदर जब विदलन खांच होती है वो सक्रिय होती है और अल्प सक्रिय होती है, ठीक है। ये दोनों प्रकार की हो सकती है, ये सक्रिय भी हो सकती है या अल्प सक्रिय भी होती है, ठीक है। और ध्रुव से कैसे निकलती है? तिरछी निकलती है। कैसे निकलती है? तिरछी रूप से निकलती है। तो ऊपर वाली कोशिकाएँ जो उन्हें हम क्या कहते हैं? लघु लघु कोरक, व नीचे वाली जो कोशिकाएँ होती है उसे हम क्या कहते हैं? गुरु कोरक कहते हैं, ठीक है। कोशिका ठीक ऊपर व्यवस्थित नहीं होती, जैसे जैसे हमने ऊपर वाला पढ़ा था ये अरीय विदलन, तो अरीय विदलन के अंदर क्या था कि चार कोशिकाएँ ऊपर की ओर थी, चार कोशिकाएँ नीचे की ओर थी, लेकिन सर्पिल विदलन के अंदर चारों कोशिका जो इनकी जो व्यवस्था होती है ऊपर और नीचे इस रूप में ये व्यवस्थित नहीं रहती। इस प्रकार के विदलन में एक या दो सेल्स हटा भी हटा दे तो अंग अंगों का निर्माण नहीं होगा। जो कोशिका जिस अंग के लिए निर्धारित है, ठीक है, तो वो उस अंग का निर्माण नहीं होता है, इसलिए इसे हम क्या कहते हैं? निर्धारी विदलन कहते हैं। ये किसके अंदर पाया जाता है? प्लेटीहेलमिन्थीस, एनालिडा, मोलस्का और कुछ निमेटोड्स के अंदर पाया जाता है। बात क्लियर? तो ये थे विदलन। Thank you.